नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का wifistudy पर। मैं हूं ankit awasthi, आप हैं मेरे साथ में आज के इस सेशन में जिसमें हम S S C, railway, banking, defence examinations के लिए current affairs के पंद्रह सवाल पढ़ते हैं। यह सेशन सोमवार से शुक्रवार आपके लिए रोजाना साढ़े आठ बजे लाया जाता है। इसमें हम तीस मिनट में पंद्रह सवाल पढ़ने का प्रयास करते हैं। तो जल्दी से अपने इस सेशन को शेयर कर दीजिए सभी साथियों के साथ में और जानना शुरू करिए कि आज कौन सी कौन सी खास न्यूज़ हैं आपके लिए जो काफ़ी ज़्यादा परीक्षा उपयोगी बनी है। लेकिन हमेशा की तरह सेशन की शुरुआत में जरूरी जानकारियों में सबसे पहली बात रेफरल कोड की। मेरा रेफरल कोड है अंकित टेन, जिसका उपयोग करके आप अनअकैडमी पर टेन परसेंट डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं और रोजाना दस बजे होने वाली फ्री स्पेशल क्लासेस में आप अटेंडेंस प्राप्त कर सकते हैं, यानी एंट्री कर सकते हैं। A very good evening Kishore, Gudiya, Vikram, Damini, Satyam, Narayan, Kota, Kota वाले ने क्या लिखा हुआ है, आशुतोष रस्तोगी, आस्था, जितेंद्र, संजीव, सभी साथियों को वेरी गुड इवनिंग। सेशन को शेयर करिए और जानना शुरू करिए क्या कुछ खास है आज के लिए आपके आपके लिए हमारे पास। देखते हैं बेटा, सबसे पहला सवाल आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है और क्या है आइए जानते हैं। साथियों, हाल ही में उत्तराखंड उच्च न्यायालय के द्वारा, जिस जो कि उत्तराखंड उच्च न्यायालय जो है उसके द्वारा हाल ही में एक <clears throat> nomad जाति, जनजाति, जैसे आज अपन को याद होगा सुबह भी मैंने मालधारी करके आपको आर एन ए में एक जनजाति पढ़ाई थी, ऐसे ही उत्तराखंड के अंदर एक जनजाति जिसका नाम है वन गुजर। गुजर तो आपने सुना होगा, वन गुजर करके जनजाति है जो उत्तराखंड में पाई जाती है और ये कैटल रियरिंग का काम करती है, यानी पशु चराने का काम करती है। इनके ऊपर ध्यान देते हुए हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को दिशा निर्देश दिया कि आप लोग जो हैं इन्हें जंगल में जाने से नहीं रोक सकते। तो सुनिए सारा मसला क्या है, सारी बातें हम बताएंगे, कौन सी जनजाति चर्चा में है, इसलिए आप इसे याद भी करिएगा क्योंकि पेपर में पूछा जा सकता है वन गुजर कहां पाए जाते हैं, तो वो तमाम बातें करेंगे, आपको सारी बात बताएंगे। उत्तराखंड हाईकोर्ट ने हाल ही के अंदर मेरे प्यारे साथियों गवर्नमेंट को कहा है कि आप लोगों ने वन गुर्जर्स को हाईकोर्ट वहां वहां पर जंगल में जाने से क्यों रोका। हुआ क्या था पूरा मसला मैं आपको बताता हूं साथियों। हुआ यह था कि एक जनजाति है वन गुजर, जो गाय भैंस इनको चराने के लिए जंगलों में जाती है और ये पूरे टाइम जंगलों में भैंसों के साथ ही पाए जाते जाते हैं, घूमने मतलब चराने के लिए लेकर के जाते हैं। तो हुआ ये कि ये लोग गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क है उत्तरकाशी में, वहां एंट्री कर रहे थे। तो राज्य सरकार के सुरक्षा कर्मियों के द्वारा इन पशुओं के साथ में इन्हें जाने से रोक लिया गया।
कि नहीं आप जा नहीं सकते। क्यों नहीं जाने दिया गया? तो इसके ऊपर कारण यह बनकर के आया कि ये लोग जो हैं अगर जाएंगे तो राज्य सरकार का कहना था अगर ये लोग गए तो इनके साथ साथ कोरोना जो है वो जंगल में चला जाएगा। तो एक प्रकार से जंगली जीवों की सुरक्षा की बात हुई, तो इनके जाने से जंगल में कोरोना चला जाएगा और जंगली जीवों पर हो सकता है कोरोना का असर पड़ जाए। आप इस बात से तो इनकार नहीं कर सकते कि जानवरों में कोरोना नहीं है, क्योंकि रिसेंटली आपने खुद ने पढ़ा है, मैंने आपको बताया है हाल ही के अंदर एक लाइन के अंदर हमने कोरोना देखा है ना, दुनिया भर में विभिन्न जानवरों के अंदर कोरोना के सिम्टम्स पाए गए हैं। तो ऐसी स्थिति में सुरक्षा मानकों को ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार ने इन्हें जाने से रोक दिया। हाईकोर्ट ने कहा कि भाई इन्हें जाने से नहीं रोक सकते आप, इससे अच्छा बेहतर है कि इनका कोरोना टेस्ट करा लीजिए, टेस्ट में जो रिपोर्ट आए उसके बाद इनको जाने दीजिए। अब सरकार के साथ साथ हाईकोर्ट का ये तर्क कितना सही है इसकी बहस इसलिए नहीं की जा सकती क्योंकि जानवरों का कोरोना टेस्ट कराने के लिए नहीं कहा है, वन गुजरों का कहा है। अब जानवरों के साथ कोरोना अंदर पहुंच गया तो इसका आंसर नहीं निकाला जा सकता। ऐसी स्थिति में हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को कहा है कि आप इनके रहने का उपयुक्त प्रबंध करिए, इनके भोजन पानी की व्यवस्था करिए, क्योंकि इनकी आजीविका जंगलों में जाना है। अगर ये नहीं गए तो फिर ये किस प्रकार से जिएंगे। तो ये हैं साथियों वन गुजर, जिनके चलते हुए हाईकोर्ट ने किसको लताड़ लगा दी है, राज्य सरकार को उत्तराखंड के अंदर लताड़ लगा दी है। ये कहां कहां पाए जाते हैं? तो ये हिमालय के जो जम्मू कश्मीर, हिमाचल और उत्तराखंड वाला क्षेत्र है वहां पर ये लोग पाए जाते हैं। और ये जनरली जो हैं ये मेरे प्यारे साथियों बफेलो हर्डर होते हैं, यानी कि ये भैंस चराने के लिए पाए जाते हैं, ठीक है ना। ये तथ्य आप लोग अतिरिक्त रूप से यहां पर याद रख सकते हैं। वन गुजर्स के बारे में अगर बात की जाती है कि इनका ओरिजिन कहां से हुआ, तो ऐसा कहते हैं कि पंद्रह सौ साल पहले ही इनका ओरिजिन हुआ था गुर्जर प्रतिहार राजवंश के साथ साथ। इसमें मुस्लिम गुजर्स हुआ करते थे जो कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान चले गए, बाकी जो वन गुजर बचे वो इंडिया वाले क्षेत्र में पाए जा रहे हैं, ठीक है। हाँ जी साथियों, आ, खुश, हाँ बेटा उसमें कुछ टेक्निकल एरर है, उसे सही से वापस री, रीलोड कर दिया जाएगा, चिंता मत करिएगा। Ankit Upadhyay thank you so much भाई। हाँ भाई, आ, राहुल कुमार पूछ रहे हैं कि आपसे कांटेक्ट कैसे करें, हेल्प करना, हेल्प चाहिए कुछ। भैया कांटेक्ट करने के लिए मेरा टेलीग्राम चैनल है ankit awasthi सर, उसकी डिटेल में चले जाइए, आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो जाएगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ बिल्कुल अनिल कुमार बिल्कुल सही कह रहे हैं, बकरवाल जनजाति जो है वो पाई जाती है जम्मू कश्मीर के अंदर, ठीक है। हाँ जी आइए साथियों बढ़ते हैं आगे। देहरादून जो है वो यहाँ की राजधानी है, राज्यपाल बेबी रानी मौर्य है, हाईकोर्ट इनकी नैनीताल में है, मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत हाल ही में बने हैं। यहाँ का जो राष्ट्रीय उद्यान है that is Corbett राष्ट्रीय उद्यान। ये साथियों सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है जिम कॉर्बेट, सबसे पुराना टाइगर रिजर्व भी है और सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान भी है, इसलिए इसे आप याद रख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। उत्तराखंड के बॉर्डर हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, नेपाल के साथ बॉर्डर साझा होते हैं, ये तथ्य आप लोग याद रख सकते हैं। क्लियर।
आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। ये काफी टेक्नोलॉजिकली अपडेटेड सवाल है और इसके अंदर आई I T Guwahati के विद्यार्थियों ने एक जबरदस्त चीज बनाई है और वो क्या है, एक खिड़की बनाई है इन लोगों ने, आई I T Guwahati के विद्यार्थियों ने, और इसे स्मार्ट विंडो कहा गया है। और ये कहा है, मतलब आई I T Guwahati के विद्यार्थियों ने बनाया है और इनका कहना है कि हम लोगों ने एक ऐसी चीज विकसित की है जो कि पूरी तरह ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल करना जानती है। क्लाइमेट कंट्रोल करने का मतलब क्या हुआ कि जैसे आपने बहुत सारी गाड़ियों को देखा होगा जो महंगी कारें होती हैं उनमें क्या होता है कि जो शीशे पर सूरज की रोशनी पड़ती है तो शीशे पर सूरज की रोशनी पड़ते ही सूरज की रोशनी अगर गाड़ी में अंदर आती है तो गाड़ी गर्म हो जाती है। तो ये गाड़ियों के शीशे जो हैं वो अपने आप काले पड़ जाते हैं। आपने देखा होगा धूप के चश्मे आते हैं, कई बार लोगों के देखा होगा आपने, वैसे तो दिन में तो ट्रांसपेरेंट रहेंगे लेकिन धूप के सामने आती है वो थोड़े डार्क पड़ जाते हैं। ऐसा इन्होंने कहा है कि हम लोग विंडो विकसित कर रहे हैं जिसका उपयोग फ्लाइट्स में किया जा सकता है, ट्रेन में किया जा सकता है, कार में किया जा सकता है, जो ऑटोमेटिक होंगे, यानी कि उसके लिए ज़्यादा महंगाई आवश्यकता नहीं है। उसमें कुछ पदार्थ हमने ऐड किया है जिसकी वजह से गाड़ी का जो है मतलब अंदर का जो शीशा है वो ऑटोमेटिक कन्वर्ट हो जाएगा। और इसके अंदर इन्होंने जिस टेक्नोलॉजी का उपयोग किया है that is photo thermometric system का उपयोग इनके द्वारा किया गया है। इनका कहना है कि जैसे ही टेम्परेचर बढ़ेगा, इस टेम्परेचर के बढ़ते ही जो पदार्थ हम यूज में ले रहे हैं उससे इन शीशों के जो रंग हैं वो अपने आप काले हो जाएंगे। इसका फायदा ये होगा कि इस प्रकार के शीशे विभिन्न उन बिल्डिंग्स में लगाए जा सकेंगे जहां पर दिन में मतलब सामान्यतया प्रकाश भी चाहिए लेकिन अंधेरा भी, मतलब आ, सूरज की गर्मी से भी परेशानियां होती हैं, वहां पर इस प्रकार की चीजें काम में ली जा सकती हैं। तो ऐसा आई I T Guwahati के विद्यार्थियों ने एक कार्य किया है और काफी ज्यादा अप्रिशिएबल वर्क है। इन्होंने जिन पदार्थों का उपयोग लिया है उसमें दो चीजें हैं, एक है कॉपर और दूसरा है इंडियम टिन ऑक्साइड, है ना। तो ये टिन ऑक्साइड का भी इन्होंने इसके अंदर उपयोग में लिया हुआ है। आइए बढ़ते हैं आगे की तरफ। हाल ही में Ayush clinical case repository portal और आयुष संजीवनी ऐप का तीसरा संस्करण किसने लॉन्च किया? अब देखिए, ये बात समझते में ही आती है कि आयुष लिखा हुआ है तो आयुष मंत्रालय की बात की गई होगी, और आयुष मंत्रालय आजकल कुछ ज्यादा ही चर्चाओं में चल रहा है। आयुष का मतलब क्या है? आयुर्वेद, योगा, यूनानी, सिद्धहस्त और होम्योपैथी, है ना। तो अगर इनकी बात हम करें तो साथियों हाल ही में आयुष मंत्रालय के मंत्री कौन है? श्रीपद येशो नाइक हैं, लेकिन इनका हो गया एक्सीडेंट, तो ये तो आजकल बेड रेस्ट पे चल रहे हैं। इनकी जगह पर किरण रिजिजू जो भारत के खेल मंत्री हैं, खेल राज्य मंत्री हैं, उनके उनके पास में इनके डिपार्टमेंट का एडिशनल चार्ज है, तो इन्होंने संजीवनी पोर्टल जो है वो लॉन्च किया है। ये बात आपको मैंने बता दी है, क्लियर बेटा? तो किरण रिजिजू ने Ayush clinical case repository portal और आयुष संजीवनी ऐप है जो आज ही लॉन्च किया है, ये आज की न्यूज है आपके सामने, ठीक है बेटा। ये सारी बातें मैंने आपको बता दी। मिनिस्ट्री ऑफ जो आयुष है इसके जो मंत्री हैं वो किरण रिजिजू ही हैं, लेकिन ये सवाल किसी और के द्वारा लॉन्च किया गया है इसलिए पूछ लिया गया है। आगे बढ़ते हैं साथियों।
आयुष संजीवनी होगा क्या, करेगा क्या? असल में इसके माध्यम से लोगों को आयुष मंत्रालय की तरफ से कोरोना गाइडलाइंस, क्या क्या ट्रेडिशनल तरीके हैं जिनको पूरा किया जा सकता है वो बताया जाएगा। और जो आयुष चौंसठ नामक दवा है जो मैंने आपको पहले भी बताई थी, और कबूसरा कुदनीर जो दवा है उनका क्या क्या उपयोग किया जा सकता है उनके बारे में ये आयुष संजीवनी को जो ऐप है वो जानकारी देता है। आयुष संजीवनी ऐप को अब तक पचास लाख लोग डाउनलोड भी कर चुके हैं। ये तथ्य आप लोगों को पता अतिरिक्त रूप से होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी आपको मालूम होना चाहिए कि जो अपनी कॉटन की फसल होती है ना, उसके अंदर फ्लाई लग जाती है, एक की कीड़ा होता है, बुल वर्म लग जाता है, रिंग वर्म लग जाता है, व्हाइट वर्म लग जाता है। ऐसी ही एक जानवर है पिंक वर्म, उसको बचाने के लिए Wadhwani institute of artificial learning के साथ में एक आ, मतलब तेलंगाना के एक प्रोफेसर हैं, उन्होंने एक प्रकार का टाई अप किया है। वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से किसानों को यह बताएंगे कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपके यहां पर पिंक वर्म लग चुकी है और कब आपको उससे बचने के लिए इस पर पेस्टिसाइड डालना चाहिए, यानी कि इसके ऊपर दवा डालनी चाहिए। कौन है? तो ये हैं प्रोफेसर जया शंकर, और इन्होंने स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के माध्यम से Wadhwani institute of artificial learning के साथ में टाई अप किया और लोगों को यह बताने का प्रयास करेंगे कि जो ये पिंक वर्म है जो कि लगती है कॉटन में, इससे जानकारी देंगे इस किसानों को कि कैसे बचा सक बचाया जा सकता है फसलों को। क्लियर है? चलिए, इसकी वजह से कहा जा रहा है कि जहां जहां कॉटन ज्यादा पैदा होती है खरीफ सीजन में, जैसे आदिलाबाद, महाबुद्धनगर, नालगोंडा, नरकागुना, करीमानगर और खमनाम, इन क्षेत्रों के अंदर लोगों को जानकारी ये शेयर करेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। वाधवानी इंस्टीट्यूट मुंबई के अंदर है और जो एजी इंस्टीट्यूट है वो तेलंगाना के अंदर स्थित है। तेलंगाना के बारे में जानकारी और ले लीजिए। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद, तमिलिसाई सौंदर्यराजन यहाँ के राज्यपाल हैं। हाल ही में हमने आयुष्मान योजना के चलते भी इसको एक बार के लिए पढ़ा था, उम्मीद है आप लोगों को याद आ गई होगी। ठीक है ना। चलिए, यहाँ पे कासु ब्रह्मानंद रेड्डी, महावीर आदि नेशनल पार्क यहाँ पर पाए जाते हैं। आ, मनोज अवस्थी पूछ रहे हैं, सर अंतरिक्ष में कोई हवा जैसी कोई चीज नहीं है तो फिर अमेरिका द्वारा भेजा गया मिशन परसीवरेंस का हेलीकॉप्टर, इनग्यूनिटी हेलीकॉप्टर है उसका नाम ना बेटा, वो उड़ कैसे गया? वायुमंडल का होना जरूरी है। तो यही तो सबसे बड़ी टेक्निकल पॉइंट थी कि ये लोग हेलीकॉप्टर उड़ाएंगे, वो उड़ेगा या नहीं, तो इसके बारे में वैज्ञानिकों का मत है कि भाई वहां पर उनको कुछ ऐसा माहौल मिला है, ऐसी हवा मिली है जिसके ऊपर वो हेलीकॉप्टर उड़ पा रहा है, है ना। कार्बन डाइऑक्साइड से ऑक्सीजन भी बनाने के लिए वहां पर उन्होंने चीजें भेजी हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं साथियों, अगले सवाल की तरफ चलते हैं। स्पेन के ये ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अभी तक जो प्रश्न आए हैं उनमें से सबसे महत्वपूर्ण यही है। स्पेन के अंदर top princess of Asturias award से किसे सम्मानित किया गया है? तो भारत के निवासी, भारतीय मूल के नागरिक, that is Amartya Sen, जो इकोनॉमिक्स में नोबेल पुरस्कार प्राप्त किए थे। ये भारत के छठे नोबेल पुरस्कार प्राप्त थे। रविंद्रनाथ टैगोर पहले थे गीतांजलि के लिए, है ना।
ये जो हैं इन्हें स्पेन का top princess of Asturias award दिया गया है सोशल ऑर्डर के अंदर, है ना। इनको अमर्त्य सेन को नोबेल पुरस्कार क्यों मिला था? क्योंकि इन्होंने इकोनॉमिक्स में एक जबरदस्त फिलॉसफी दी थी, एक सिद्धांत दिया था। सिद्धांत क्या था इनका? सिद्धांत ये था, पहले तो मैं इस अवार्ड के बारे में बताता हूं, फिर मैं सिद्धांत की तरफ चलूंगा। तो इनके द्वारा एक पुस्तक लिखी गई थी पॉवर्टी एंड फेमाइन, जिसके चलते इनको तो मतलब इकोनॉमिक्स का नोबेल मिला था। लेकिन इसके अलावा जो अमर्त्य सेन को जो पुरस्कार मिला वो है अभी प्रिंसेस ऑफ ऑस्टूरियस अवार्ड, ठीक है ना। ये स्पेन का सबसे बड़ा पुरस्कार है जो इन्हें मिला। बीस देशों के इकतालीस कैंडिडेट्स में से इन्हें यह पुरस्कार दिया गया। क्यों दिया गया? क्योंकि इनकी एक किताब थी जिसका नाम है पॉवर्टी एंड फेमाइन, यानी कि गरीबी और भुखमरी के ऊपर इनके द्वारा जो किताब लिखी हुई है, और इसके लिए इन्हें यह पुरस्कार दिया गया। अच्छा, एक जबरदस्त इनका आइडियोलॉजी है। इनका कहना है कि जो भुखमरी है ना, जो भूख है, that is hunger, is not a result of lack of food. और ये बात तो बिल्कुल सही है, बस कहने वाली बात है। जैसे कि कहते हैं ना कि न्यूटन ने कहा था कि जब भी कोई वस्तु फेंकोगे तो वो गुरुत्वाकर्षण की तरफ आकर्षित होगी, नीचे गिरेगी। तो ऐसी ही बात हम में से कई लोग जब पढ़ते हैं तो यही सोचते हैं, यार न्यूटन की जगह हम भी होते तो यही कहते कि कोई भी चीज फेंकोगे तो नीचे ही गिरेगी। हमारे तो जाने कितने बुजुर्ग कह के मर लिए। फिर हर क्रिया की प्रतिक्रिया होती है, ये तो हमको बहुत पहले से पता है, किसी को भी थप्पड़ मारो वो उल्टा दो और मारता है। तो इसका मतलब ये था कि न्यूटन की जो बातें थी वो बातें थी तो सामान्य, लेकिन उन्हें कहकर के किसी ने अपने साथ प्रयोगों के साथ बता दिया कि ये सही बात है। अमर्त्य सेन जी ने भी कुछ ऐसी ही बात करी। इन्होंने शुरुआत में जो लाइन यूज करी वो ये थी कि जो भूख है ना, हंगर जो है, वो इसलिए नहीं होती है कि खाने का अभाव है। आपको लगेगा क्यों, फिर किस बात के लिए होती है? अब आपने कैसे सोचा? आपने सोचा भूख तो तभी होगी ना सर, भूखमरी तो तभी होगी जब भोजन नहीं होगा, तो ये कैसे सही हो सकते हैं इस जगह? इन्होंने कहा भूखमरी इसलिए नहीं होती कि भोजन का अभाव है। तो सुनने में आपको अचानक आई कैचर लगा, नहीं यार बात में दम नहीं है सर, कैसे? किसी के पास भोजन होगा तो वो भूखा थोड़ी रहेगा, डाइट पे थोड़ी चलेगा। नहीं साहब, इनने दूसरी बात करी। इन्होंने कहा भुखमरी जो है वो असल में असमानता के कारण फैलती है। तो ये बात तो भाई साहब आपको भी पता है, हमारे देश में देश के संसाधनों का लगभग दस प्रतिशत हिस्सा, मतलब देश के नब्बे प्रतिशत और भी निन्यानवे परसेंट जो संसाधन है वो मुट्ठी भर लोगों के पास है। तो ये बात तो बहुत अच्छे से पता है, तभी तो हमारे अधिकांश लोग बी पी एल के नीचे जी रहे हैं, बहुत सारे लोग गरीबी रेखा के नीचे जी रहे हैं। तो अगर हमारे यहाँ भुखमरी है तो उसके पीछे का प्रमुख रीजन अमर्त्य सेन की बात में ही छिपा हुआ है और वो हम सब भी जानते हैं, लेकिन इनने कहा और नोबल मिल गया। अब आप देख लो, आप कहते तो क्या होता है ना, आपको भी नोबल मिलते मिलते रह गया है, सोच के देख लो। इन्होंने कहा कि डिस्ट्रीब्यूशन का जो सिस्टम है, जो इनइक्वालिटी इन डिस्ट्रीब्यूशन है, उसके कारण भुखमरी फैलती है। अब देख लीजिए, इतनी बड़ी बात के लिए इनको अवार्ड मिला था। ये सारी बात मैंने आपको बताई। प्रोफेसर अमर्त्य सेन को नाइनटीन नाइंटी एट का नोबेल पुरस्कार फॉर इकोनॉमिक्स मिला था, जो भारत के छठे नागरिक थे। चौदह अक्टूबर को यह अवार्ड उन्हें दिया गया था, ठीक है।
अभी जो अवार्ड मिला है इसका नाम जो है ये पचास हजार यूरो इनके अंदर इन्हें मिलने वाले हैं, प्रिंसेस ऑफ एस्टूरियाज अवार्ड के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ये तथ्य आप लोग याद रख सकते हैं। मैकेनिज्म ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन के कारण ये बीमारी मतलब वो फैलते हैं, इसलिए ये कहते हैं, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सेशन, अगले सवाल की तरफ आइए साथियों। हाल ही में किस राज्य के राज्यपाल ने संपत्ति के नुकसान की वसूली के अधिनियम को अपनी सहमति दे दी है? भाई साहब, उत्तर प्रदेश के पीछे पीछे चल पड़ा है हरियाणा, अब यहां हुआ है, गुजरात में भी होगा, यानी कि कुछ और एम पी में भी होगा। ये एकदम चारों भाई एकदम जुड़ के साथ में चल रहे हैं। आपको मालूम है कि उत्तर प्रदेश में योगी सरकार वर्ष दो हज़ार बीस में एक नियम लेके आई थी कि अगर दंगाइयों ने राज्य की संपत्ति को कुछ भी नुकसान पहुंचाया तो दंगाइयों की पहचान की जाएगी और उन्हीं से पूरा पैसा वसूला जाएगा। और इस बात में आप सबकी भी सहमति थी कि हाँ भाई, दंगाई हैं तो दंगाइयों से पैसा वसूलना भी चाहिए, क्योंकि उन्होंने राज्य की संपत्ति को नुकसान क्यों पहुंचाया, वसूला भी जाएगा और उनको आइडेंटिफाई करके उनकी संपत्ति को कुर्क करके, अगर उनके पास पैसा नहीं है, मान लीजिए कोई ये कहता है साहब मैं तो एकदम फकीर हूं, मेरे पास तो कुछ नहीं है, तो तुम्हारे पास जो भी कुछ है उसको पहले नीलाम किया जाएगा, उससे जो पैसा मिलेगा, चाहे वो प्राइवेट आदमी का हो चाहे सरकारी आदमी का हो, पूरा पैसा वसूला जाएगा। अगर नहीं है आपके पास तो जिसने आपको इंस्टिगेट किया ऐसा करने के लिए, चाहे वो नेता है चाहे वहां पर रैली करने वाला कोई भी व्यक्ति है, उससे वो पैसा वसूला जाएगा। तो ये जो कार्यक्रम है अब ये हरियाणा भी कर चुका है। तो हरियाणा में ये कार्य हो चुका है और हरियाणा राज्य सरकार ने हाल ही में कह दिया है कि Haryana recovery of damages to property act हम लेकर के आ चुके हैं, क्योंकि यहां पर यहां के राज्यपाल ने इस बात को अपनी तरफ से नोट कर दिया है, यानी अलाउ कर दिया है। कौन है? तो सत्यदेव नारायण आर्य जो हैं, इनके द्वारा इस बात को अप्रूव कर दिया गया है। इसका नाम है Haryana recovery of damage of property act, ठीक है ना। तो ये तथ्य मैंने आपको बता दिया। यहां पर सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर सरकार ने आपके ऊपर कोई भी पेनल्टी लगाई, मान लीजिए कि आपने एक बस फूंकी, अब वो बहुत पुरानी बस थी, वो बस थी बहुत पुरानी, और सरकार आपको लगा कि ये तो लाख रुपए की बस है, इतना तो मैं जला ही सकता हूं, है ना भाई, दंगाई है, आप दंगा वाले थोड़ी सोचते हैं किसके बस में कितनी आग लगा दी। सरकार ने पूरा पूरा पचास लाख का बजट बना दिया, तो आप पचास लाख के बजट के ऊपर गए कि साहब इतने की थोड़ी थी आपकी बस। अब आप इस बात के लिए जाएंगे कहां? आप कोर्ट नहीं जा सकते। यहां ध्यान रखने की बात यह है कि आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट या सिविल कोर्ट नहीं जा सकते। एक अपीलेट ट्रिब्यूनल बनाया गया है जिसमें आप जाकर शिकायत करिए कि पैसा ज्यादा मांग रही है सरकार, और अपीलेट ट्रिब्यूनल के डिसीजन से भी आप सहमत नहीं है तो सीधा फिर चंडीगढ़ जाइए और जो पंजाब हरियाणा जो हाईकोर्ट है वहां जाके शिकायत करिए। राज्य में कहीं भी आपकी सुनवाई नहीं होगी, सीधा हाईकोर्ट लेवल पर जाइए और वहीं पर जाके पैसे कम करवा के आइए, और कहीं से नहीं होगा, ठीक है ना। तो ये सारा काम यहां पर कर दिया गया है और बिल्कुल बिल्कुल वैसे ही जैसे कि यूपी सरकार के द्वारा किया गया था, सेम वही कार्य यहां पर कर दिया गया है, ठीक है ना। आनंदीबेन पटेल जी के द्वारा दो हज़ार बीस में ये यूपी में भी लागू करवा दिया गया है, ठीक है ना। तो सत्यदेव नारायण आर्य जो है गवर्नर हैं, उन्होंने इस पर साइन कर दिया। देखिए ये बिल तो अट्ठारह मार्च को ही बन चुका था, मैंने आपको क्लास में पढ़ाया भी था मॉर्निंग वाली current affairs में, और मैंने आपको बताया भी था कि इस पर जैसे ही गवर्नर अपने असेंट दे देगा, बिल जो है वो एक्ट तभी बनता है जब उस पर गवर्नर अपनी अनुमति दे देता है, है ना। और अगर केंद्र के अंदर बिल बना है तो वो एक्ट तभी बनता है जब राष्ट्रपति उस पर अपनी अनुमति दे देता है, है ना। तो राज्य के अंदर बने हुए कानूनों के आधार पर यह कार्य राज्य सरकार के द्वारा किया गया है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। विश्व तंबाकू निषेध दिवस, भाई साहब इस चीज में हम कहीं भी पीछे नहीं हैं, हम बिल्कुल मतलब टॉप में रहने वाले जो काम हो उसमें हम कहां पे पीछे रह जाएंगे। Global burden of disease, global burden of disease का हाल ही में एक लैंसेट के द्वारा एक रिपोर्ट प्रकाशित की गई है जिसमें यह कहा गया है कि दुनिया में सबसे ज्यादा स्मोकर्स अगर कहीं पाए जाते हैं तो उसमें भारत का नंबर दूसरा है। यानी स्मोकिंग करने वाले जो युवा हैं उनकी संख्या भारत में नंबर दो है। यह कोई गर्व की बात नहीं है साथियों। इकतीस मई तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाएगा आज से दो दिन बाद, लेकिन स्मोकिंग के बारे में आया ये आंकड़ा बहुतों को परेशान करने वाला है। तो मेरे प्यारे साथियों, चाइना नंबर वन पर रहा है, आप खुशी रह सकते हैं कि चलिए कम से कम हम नंबर दो पर तो रहे, लेकिन साथियों यंग स्मोकर्स की संख्या बढ़ना अपने आप में एक चिंता का विषय है। स्मोकर्स की संख्या दो हज़ार उन्नीस से लेके अब तक एक पॉइंट एक बिलियन बढ़ चुकी है। जरा आप सोच के देखिए साथियों, सरकार के द्वारा मतलब आंकड़ों के द्वारा कहना है कि सात पॉइंट सात मिलियन डेथ जो हैं वो स्मोकिंग की वजह से हुई हैं। हर पांच में से एक मृत्यु वर्ल्ड वाइड जो है वो स्मोकिंग की वजह से होती है। ये बात बहुत बड़ी है। अभी जो नए स्मोकर्स जुड़े हैं उनमें से नवासी परसेंट जो नए स्मोकर जुड़े हैं वो पच्चीस साल से कम उम्र के हैं। साथियों, जीवन को धुएं में मत उड़ाइए। और मैं आप सबसे यही कहूंगा कि जितने भी आप में से बुद्धिजीवी वर्ग के व्यक्ति हैं उन सबसे निवेदन है कि कृपया करके अपने जीवन को इस धुएं में मत उड़ाइए। आपका जीवन बहुत कीमती है, बचा लीजिए अगर कर सकते हैं तो, ठीक है। तो साथियों ये ग्लोबल सिनेरियो है। ग्लोबल सिनेरियो में सबसे ज्यादा स्मोकर जो है वो चाइना के अंदर है, नंबर दो पर इंडिया में, नंबर तीन पर इंडोनेशिया में, नंबर चार पर यू एस ए के अंदर है। आगे बढ़ते हैं साथियों, हमारे द्वारा अगला ये जो दिन है ये इकतीस तारीख को मनाया जाता है, ये तो हम बढ़ा ही देंगे। ब्रेथ अप्लाइड साइंसेज स्टार्टअप को प्रौद्योगिकी विकास बोर्ड ने राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया है। ये कहाँ का स्टार्टअप है? बेंगलुरु का एक स्टार्टअप है साथियों। ये कार्बन टेक्नोलॉजी के द्वारा बेस्ड है और ये करता क्या है? कार्बन रिसाइकल करता है, यानी कि एक ऐसा कार्य जिसके अंतर्गत जो कार्बन यूज चला गया है उसको कैसे वापस से रिवाइव किया जाए। तो इस काम को करने के लिए यह एक स्टार्टअप है जिसको कि टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट के द्वारा यह पुरस्कार दिया गया है, national award for technology startup. ये कार्बन डाइऑक्साइड को मीथेनॉल और अन्य केमिकल्स में बदलने का प्रयास करता है, तो बड़ा ही साइंस फ्रेंडली टाइप का कार्य है जो करता है। साथियों एक अलग प्रश्न, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। और देखिए भाई, आपकी S S C, railway, banking, defence, इनमें इस प्रकार के प्रश्न बहुत कॉमन पूछे जाते पूछे जाते हैं।
हाँ जी, बीड़ी पी रहे हैं रोग है ना, हाँ कुछ भी पी रहे हो, लेकिन भाई साहब बात यह है कि पीना अल्टीमेटली नुकसानदायक होता है। नरेश विश्नोई, आप हमें अवार्ड दिलवा रहे हैं, कितने अच्छे हैं आप। आप ही बस क्लास रेगुलर पढ़ लिया करें, मुझे अवार्ड ही अवार्ड है, फिर कोई दिक्कत नहीं है, है ना। हाँ भाई, शर्मा गुरु लिख रहे हैं जो स्मोकिंग करते कर रहे हैं कर रहा करते हैं रहे हैं से कम पॉपुलेशन तो कम होगी। हाँ, ये भी एक अच्छी थॉट है, लेकिन प्रभु आप ये भूल जाते हैं कि जब स्मोकिंग करने वाला व्यक्ति आपके आसपास होता है तो पैसिव स्मोकर आप भी बन जाते हैं। तो ये मत सोचिए कि ये मर रहा है तो अच्छा है, वो जो धुआं उड़ा रहा है ना वो भी आपके शरीर में ही जा रही है। वो एक्टिव स्मोकर है, लेकिन आपके आसपास अगर वो है तो आप पैसिव स्मोकर हैं, ठीक है ना। हाँ जी, नेक्स्ट है मेरे प्यारे साथियों, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। यहां पर है रुडोल्फ शिंडलर पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो डॉक्टर नागेश्वर रेड्डी। ये हाल ही में रुडोल्फ शिंडलर पुरस्कार जो यू एस के द्वारा दिया जाता है, ए आई जी हॉस्पिटल्स जो हैं पूरे भारतवर्ष में, उनके एम डी चेयरमैन हैं ये नागेश्वर राव रेड्डी, इन्हें रुडोल्फ शिंडलर अवार्ड दिया गया है। ये रुडोल्फ शिंडलर अवार्ड जो दिया गया है ये किसके लिए दिया गया है? क्योंकि ये एंडोस्कोपी को प्रमोट करने के लिए भारत में जाने जाते हैं। एंडोस्कोपी यानी कि गैस्ट्रो से संबंधित, पेट से संबंधित एक प्रक्रिया है जो कि डॉक्टर रेड्डी के द्वारा भारत में प्रमोट की गई थी और इसके लिए इन्हें यह अवार्ड दिया गया है, ठीक है ना। तो गैस्ट्रो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल एंडोस्कोपी यानी कि पेट से संबंधित जो मामले हैं उनके अंदर तो ये सारी काम की जाती है। तो जो शिंडलर हैं ये कौन है? तो ये फादर ऑफ गैस्ट्रोस्कोपी कहलाते हैं। गैस्ट्रोस्कोपी का मतलब हुआ पेट के अंदर अध्ययन करना कि चल क्या रहा है, सब मामला सही तो है ना भाई, उस टाइप से, ठीक है ना। चलिए, आई ए एफ में पहली और एकमात्र महिला कौन बनी जिन्होंने उड़ान परीक्षण इंजीनियरिंग की भूमिका के लिए अर्हता प्राप्त की है? तो साथियों हाल ही में आश्रिता वी ओलेटी जो हैं, इन्होंने जो टेस्ट फ्लाइट है वो उड़ाई। टेस्ट फ्लाइट का मतलब हुआ कि टेस्टिंग के दौरान फ्लाइट उड़ाई। एक तो होता है कि रिकमेंडेड फ्लाइट उड़ाए कोई, और एक होता है कि टेस्टिंग के लिए फ्लाइट उड़ाए कि फ्लाइट सही है या नहीं। तो ऐसा करने वाली आश्रिता ओलेटी जो कर्नाटका की हैं, ये पहली टेस्ट इंजीनियर बन गई हैं। इन्होंने वैलिडेट फैक्ट्री मतलब फोर्टी नाइन्थ टेस्ट कोर्स जो है ये कंप्लीट कर लिया है। स्क्वाड्रन लीडर लीडर हैं ओलेटी, इंडियन एयरफोर्स की पहली महिला टेस्ट फ्लाइट बन गई हैं जिन्होंने air force test pilot school जो कि दुनिया के सात प्रमुख में से एक है उसको इन्होंने पास कर लिया है। साथियों आश्रिता पहली वुमन फ्लाइट टेस्ट इंजीनियर हैं जिन्होंने इंडियन एयरफोर्स से ग्रेजुएशन किया। तो अब इसको आप ऐसे समझिए, अपने यहां पर जितनी भी फ्लाइट्स आती हैं ना उनको टेस्ट करने के लिए कोई टेस्ट फ्लायर होता होगा, वो इन्होंने पास किया है। इंडियन एयरफोर्स में महिलाओं का जो रोल है वो यहां पर आपके साथ साझा किया गया है। जैसे पहली भारतीय कॉम्बैट पायलट कौन थी? तो अवनी चतुर्वेदी, मोहना सिंह एंड भावना कांत थी।
कायम एयर मार्शल पद्मावती बंदोपाध्याय जो थी वो air marshal of Indian air force रह चुकी हैं। Flight lieutenant Bhavana Kant become the first woman fighter pilot to take part in Indian Air Force Republic Day parade in January two thousand twenty-one. तो ये बातें आपको याद रख लेनी चाहिए, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। हाल ही में एच एस दोरेस्वामी का एक सौ दो वर्ष की आयु में निधन हो गया। ये काफी चर्चित हस्ती हैं। एक सौ दो साल तक इन्होंने अपना जीवन बढ़िया से जिया, फ्रीडम फाइटर ये रहे। इनका हाल ही में निधन कोरोना से हो गया है। एच एस दोरेस्वामी ये क्यों जाने जाते हैं? क्योंकि इन्होंने विनोबा भावे के साथ में भूदान आंदोलन में पार्टिसिपेट किया था। भूदान आंदोलन आपको याद होगा कि भारत में जो मतलब देश की आजादी के समय एक ऐसी परिस्थिति बन गई थी कि जब लोगों के पास जमीन नहीं थी और जो पूंजीवादी वर्ग था या फिर उस समय के जो जमींदार हुआ करते थे उनसे जमीन मांग करके गरीबों में बांटने का कार्य विनोबा भावे के साथ इन्होंने किया था। ये अब तक जीवित थे और ये दोरेस्वामी एक जगह एक सौ दो वर्ष लिखा हुआ मिला, एक जगह एक सौ तीन वर्ष। अब हम इसके बारे में तो क्लियर नहीं कर सकते, इधर एक सौ तीन वर्ष लिखा है, इधर एक सौ दो वर्ष लिखा है। एनीवे इनका हाल ही में निधन हो गया। उन्नीस सौ अठारह में इनका जन्म हुआ था, तो इनका हाल ही में निधन हुआ है। कर्नाटक के रहने वाले थे ये और इन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन समेत जो भूदान आंदोलन जैसी चीजें हैं उनमें पार्टिसिपेट किया था। हाल ही में कौन सी बॉलीवुड अभिनेत्री हैं जिन्होंने अपनी आत्मकथा सच कहूं तो लॉन्च की है कि भाई मैं मतलब किताब लेके आ रही हूं, अभी लॉन्च नहीं की है, छह जून के आसपास आने वाली है। नीना गुप्ता, शायद आप इन्हें पहचानती होंगी। इन्होंने कहा है कि मैं अपनी ऑटो बायोग्राफी लॉन्च करने वाली हूं, ये है सच कहूं तो। नीना गुप्ता को पहचानते होंगे आप, बहुत सारी फिल्मों में, बहुत सारी वेब सीरीज में आपने इन्हें देखा होगा। सच कहूं तो नाम से है। चौदह जून दो हज़ार इक्कीस को ये रिलीज होगी और ये अपने बारे में आत्मकथा लिख रही हैं, यानी अपनी बात बताने जा रही हैं कि इन्होंने किस प्रकार का जीवन जिया, इनकी क्या स्टोरी है, लोग जानना चाहते हैं। क्योंकि ऐसे जो हाल ही में वेब सीरीज के माध्यम से सुर्खियों में आए हुए लोग हैं उन्हें जो है दुनिया ज्यादा जानना चाह रही है, उनके बारे में बहुत ज्यादा क्यूरोसिटी है। जैसे अपने जो मिर्जापुर वाले कालीन भैया हैं पंकज त्रिपाठी, उससे पहले भी काफी फेमस थे, लेकिन जब से मिर्जापुर में आए तो लोग उनके बारे में जिज्ञासा रखने लग गए और ये बड़ी बात भी है। बड़े पर्दे के कलाकार जब वेब सीरीज के माध्यम से उतरे तो फिर लोगों ने देखा और क्यूरोसिटी विकसित करी है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। राजपूत चौहान, क्या पता बर्थडे, हाँ भाई अब वो तो खैर हम कंफर्म नहीं कर सकते, है ना। हाँ जी, आगे बढ़ते हैं साथियों अगले सवाल की तरफ। किस राज्य सरकार ने अंकुर योजना शुरू करने की घोषणा की है जिसके तहत नागरिकों को पेड़ लगाने के लिए सम्मानित किया जाएगा? अब देखिए, हर राज्य सरकार ऐसी ही योजनाएं लेके आने वाली है, हम हर दिन पढ़ाएंगे। क्यों? क्योंकि अब ना मानसून आने वाला है। मानसून के समय सरकारों का एकदम फिक्स काम है और वो फिक्स काम है पेड़ पौधे लगाओ, उसकी योजना बनाओ। तो पेड़ पौधों के लिए अब मध्य प्रदेश सरकार अंकुर योजना लेकर के आ गई है।
इसमें क्या किया जा रहा है, award people for planting trees, लोगों को मोटिवेट किया जा रहा है कि आप पेड़ लगाइए, हम आपको मतलब प्राणवायु अवार्ड देंगे कि बहुत बढ़िया किया इन्होंने, पेड़ पौधे लगाए, है ना। और ये हर साल होता है, हर प्रकार के जो लोग हैं, तीस दिन तक ये काम चलने वाला है। इसमें कहा गया है कि पार्टिसिपेंट्स को फोटो लेना है जब उन्होंने पेड़ लगा दिया, और दूसरा फोटोग्राफ लेना है तीस दिन बाद कि देखो हमारा पेड़ बड़ा हो गया है। दो फोटो लगानी है। प्रोसेस ऑफ प्लांटिंग ट्री क्या कहा गया है कि अगर आप प्लांट लगाना चाहते हैं तो अपने आप को पहले वायुदूत नामक एक एप्लीकेशन है उस पर रजिस्टर करें। पहली फोटो अभी और फिर एक तीस दिन बाद कि देखो प्लांट कितना बड़ा हो गया। Chief minister will give away the Pranvayu award to the winner selected from each district, और हर जिले के अंदर फिर प्राणवायु अवार्ड मिला मिलेगा लोगों को। ये एक अच्छा प्रयास है। देखिए पेड़ तो हम सबको ही लगाने चाहिए और <clears throat> इसमें लोगों को मोटिवेट करने के लिए अगर ये काम किया जा रहा है तो और अच्छी बात है, है ना। तो अगर ये चीज हो रही है तो काफी अच्छी बात है। तो तीन चीजें सीख ली आपने। मध्य प्रदेश के अंदर एप्लीकेशन तो हो गया वायुदूत, प्राणवायु नामक अवार्ड हो गया जो हर जिला लेवल पर दिया जाएगा, और ये कार्यक्रम मध्य प्रदेश ने शुरू किया है। तीन बातें आपके सामने आ गई। मध्य प्रदेश के अंदर शिवराज सिंह चौहान जी की सरकार है, आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर हैं, लोकसभा में उनतीस और ग्यारह राज्यसभा में सीटें हैं, दो सौ तीस यहां पर लेजिस्लेटिव असेंबली में सीटें हैं। साथियों स्पोर्ट्स की न्यूज में हम हर दिन आपके पास दो सवाल स्पोर्ट्स के भी लाने के प्रयास कर रहे हैं। देखिए आप नोटिस करिए, ये सारे के सारे फैक्चुअल डेटा क्वेश्चंस हैं। अवार्ड्स हम रोजाना लेके आ रहे हैं, बुक्स लेके आ रहे हैं, किताबों के साथ साथ स्पोर्ट्स की न्यूज लेके आ रहे हैं, इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स लेके आ रहे हैं। यही आपके railway, S S C, banking, defence type के जो एग्जाम है उनकी डिमांड है। आप इन्हें इसके बारे में ज्यादा रिसर्च करें या ना करें, इनकी फैक्ट फाइल को याद कर लें। ये सारा की सारा नॉलेज हम अपने टेलीग्राम पर आपको शेयर कर देंगे, आप उसे वहां से लर्न कर लीजिएगा। ठीक है, सवाल क्या है स्पोर्ट्स न्यूज के अंदर, एक बार देख लीजिए। गोल्फ इतिहास में पीजीए चैंपियनशिप पर कब्जा करने वाला सबसे ज्यादा उम्र का विजेता कौन बना है? तो हाल ही में मेरे प्यारे साथियों Phil Mickelson will U S P G A championship in triumph of the ages, ठीक है ना। फिफ्टी ईयर ओल्ड है ये, जिन्होंने हाल ही के अंदर गोल्फ में यह अवार्ड जीता है। तो ये गोल्फर हो गए, पचास साल की उम्र के हैं, जो पीजीए टूर अवार्ड जीत चुके हैं। दूसरे कौन से हैं साहब? दूसरा सवाल क्या है, सैंतालीसवीं जो एफ I H यानी कि फेडरेशन ऑफ की हॉकी फेडरेशन के द्वारा जो कांग्रेस है वो राष्ट्रपति पुरस्कार प्रेसिडेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में मिस्टर वी कार्तिकेयन पांडियन जो हैं उड़ीसा के C M aide V K Pandian conferred for the F F F I H president award के लिए इन्हें सम्मानित किया गया है। नरेंद्र बत्ता जो हैं इसी इसी सैंतालीसवीं बैठक के अंदर एफ I H के प्रेसिडेंट चुने गए थे और ये बेस्ट हॉकी टीम के रूप में इंडियन हॉकी टीम को चुना गया था उड़ीसा को प्राउड टू होस्ट कहा जा रहा है क्योंकि ये उड़ीसा ही है जो दो हज़ार तेईस का हॉकी वर्ल्ड कप अपने यहां आयोजित करवाने वाला है। इंडियन हॉकी फेडरेशन के अंदर हाल ही में डॉक्टर नरेंद्र ध्रुव भत्ता जो हैं वो क्या बने हैं, प्रेसिडेंट बनकर के आए हैं। इंडियन हॉकी फेडरेशन का मुख्यालय लुसाने में है, ये मैंने कल भी आप लोगों को पढ़ाया था। क्लियर है? तो वी कार्तिकेयन पांडियन जो एक आई ए एस अधिकारी हैं और ये वर्तमान में नवीन पटनायक जी के निजी सचिव भी हैं, इन्हें अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ का प्रेसिडेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। क्यों? क्योंकि दो हज़ार तेईस का इनके द्वारा क्या करवाना है, वर्ल्ड कप करवाना है, तो इनकी प्लानिंग के लिए इन्हें पुरस्कार दिया गया है। तो उम्मीद है तमाम जानकारियों से आप संतुष्ट होंगे, ठीक है ना। चलिए साथियों, तो फिलहाल के लिए इतना ही। रोजाना की तरह फिर सुबह आपको रियल न्यूज एंड एनालिसिस में मुलाकात होगी, डिटेल में सारी बातें समझने और सीखने के लिए। दिन भर जुड़े रहने के लिए आपके द्वारा प्यार और इसी समर्थन के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। अपना ख्याल रखें। फ्री स्पेशल क्लासेस के लिए रोजाना सुबह दस बजे मेरे द्वारा वर्ल्ड मैपिंग की क्लास ली जा रही है, उसे आप रेगुलर फॉलो करें। रेफरल कोड अंकित टेन है। अनअकैडमी पर पेड बैचेस पढ़ने के लिए आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। मेरा रेफरल कोड अंकित टेन आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट दिलाता है। क्लासेस कैसे लेनी है इसके लिए आप गूगल प्ले स्टोर से अनअकैडमी लर्निंग ऐप इंस्टॉल करें, वहां से गोल सेलेक्ट करें, अपना नंबर से अपना रजिस्टर रजिस्ट्रेशन कर लें। फीस में आपके सामने दिए गए विकल्प में से आप फीस चुनाव करें। रेफरल कोड अंकित टेन लगा के दस परसेंट के डिस्काउंट के साथ आप अपनी कोर्स को परचेज कर लें। जो भी कोर्सेज चल रहे हैं सभी कोर्सेज आपको मिल जाएंगे, मेरे द्वारा भी पढ़ाए जाने वाले और मेरे साथी एडुकेटर्स के द्वारा भी। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इस पर आप कनेक्ट कर सकते हैं, जहां आपको इसका पी डी एफ मिल जाएगा। आपको मुझसे जुड़ी कोई भी जानकारी चाहिए हो तो इसकी डिटेल में आपको वो जानकारी भी प्राप्त हो जाएगी। आपका समय शुभ हो, फिर मुलाकात करते हैं सुबह, तब तक के लिए धन्यवाद।